सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना।
हेलो फ्रेंड, मैं हूं आपका Medical Dost और मेरे इस Medical Dost चैनल में आप सभी लोगों का एक बार से फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे एक ओवरी से भी इस तरह प्रेग्नेंट हो सकती हैं महिलाएं। महिलाओं को किसी अंडाशय में किसी गंभीर समस्या जैसे कि ओवरी सिस्ट, ओवेरियन कैंसर और इन इंडोमेट्रियोसिस की वजह से एक ओवरी निकालनी पड़ सकती है। इस स्थिति में कंसीव करने की संभावना कितनी रह जाती है? कई बार कुछ कारणों से महिलाओं के एक ओवरी यानी कि अंडाशय को निकालना पड़ जाता है। इस स्थिति में महिलाओं के मन में यह सवाल रहता है कि क्या वो एक ओवरी से भी कंसीव कर सकती हैं प्रेगनेंसी को। आपको बता दें कि कुछ मामलों में महिलाएं एक ओवरी से भी उसी तरह कंसीव कर सकती हैं प्रेगनेंसी को, जिस तरह सामान्य महिलाएं जिनमें दो अंडाशय होते हैं करती हैं। किसी बीमारी की वजह से कुछ महिलाओं को अपनी एक ओवरी निकल निकलवानी पड़ जाती है, या कुछ महिलाओं के शरीर में जन्म से ही एक अंडाशय होता है। आइए जानते हैं कि एक ओवरी महिलाओं की प्रजनन क्षमता को कैसे प्रभावित करती है और ऐसी महिलाओं महिलाएं किस तरह प्रेग्नेंट हो सकती हैं। एक ओवरी का फर्टिलिटी पर प्रभाव। जी हाँ, एक ओवरी से भी महिलाएं कंसीव कर सकती हैं प्रेगनेंसी को। इस तरह मामले में ये बात महत्वपूर्ण होती है कि महिला एक ओवरी किस वजह से निकालनी निकाली गई है। यदि किसी गंभीर समस्या के कारण अंडाशय निकल गया है तो फर्टिलिटी की संभावना कम हो जाती है। एक ओवरी होने पर फैलोपियन ट्यूब स्वस्थ हो, हो तो महिलाएं गर्भधारण आसानी से कर सकती हैं। एक ओवरी के साथ प्रेग्नेंट होने के तरीके। अधिकतर महिलाओं में एक ओवरी के साथ भी ओवुलेशन ठीक रहता है। इन महिलाओं को प्रेग्नेंट होने की कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन कुछ महिलाओं को अनियमित ओवुलेशन की वजह से प्रजनन समस्या हो सकती है। यहाँ हम आपको कुछ ऐसे तरीके बता रहे हैं जो एक ओवरी से भी कंसीव प्रेगनेंसी करने में मदद करेगी आपकी। डॉक्टर से बात करें। आपको इस बात में सबसे पहले डॉक्टर से बात करनी चाहिए। डॉक्टर अल्ट्रासाउंड अल्ट्रासाउंड की मदद से चेक करेंगे कि आपकी एक ओवरी ठीक तरी से तरीके से काम कर रही है या नहीं।
और समय पर ओवरी में एग रिलीज़ हो रहे हैं या नहीं। ओवुलेशन के दिन, अपने ओवुलेशन के दिन पर नज़र रखने के लिए कैलेंडर बना के रखें। कुछ महिलाओं का मासिक चक्र चक्र के एक ग्यारह से इक्कीस दिनों के बीच में ओवुलेशन होता है। ओवुलेशन के संकेत, अपने अंदर ओवुलेशन के संकेतों को पहचानने की कोशिश करें। आपको गर्भाशय ग्रीवा से निकलने वाले म्यूकस में बदलाव <laughs> नज़र आएगा। ओवुलेशन के संकेत की मदद से आप इन दिनों में आसानी से प्रेगनेंसी को कंसीव कर सकते हैं। सेक्स कब करें? महिलाओं के शरीर में स्पर्म लगभग पाँच दिनों तक रहता है, जबकि ओवुलेशन के बाद अंडा 24 घंटे से भी कम समय तक रह सकता है। इसलिए ओवुलेशन के दौरान इससे पहले सेक्स करने के गर्भधारण की संभावना बढ़ जाती है। ओवुलेशन के दो हफ़्ते बाद प्रेगनेंसी टेस्ट करें। अगर रिज़ल्ट निगेटिव आता है तो अगले मासिक धर्म पर दोबारा प्रक्रिया दोहराएँ। कंसीव करने में आपको कुछ महीनों का समय लग सकता है, लेकिन ट्राई करते रहें। वहीं अगर <coughs> छः से बारह महीने में भी आप कंसीव नहीं कर पा रहे हैं तो डॉक्टर से बात करें। जिन महिलाओं में शरीर शरीर में एक ओवरी होती है, लेकिन फैलोपियन ट्यूब ठीक रहता है, आसानी से गर्भधारण कर सकती हैं। अपनी स्वास्थ्य स्थिति और कंसीव करने की क्षमता एक प्रक्रिया को लेकर आप स्त्री रोग से बात कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों, कैसे एक महिला एक ओवरी से भी अपनी प्रेगनेंसी को कंसीव कर सकती है। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ इसे लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। आपके मन में <coughs> कोई प्रश्न या सुझाव हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।